जहां एक तरफ उत्तर प्रदेश में विकेंट लॉकडाउन लगा कर हर जगह सैनिटाइजेशन करानी का फैसला उत्तर प्रदेश सरकार ने लिया है वहीं इसको अमली जमा पहनानी के लिए अधिकारी भी जुट गई है उसी कड़ी में या जनपत बहराईच में भी संडे के दिन विकेंट लॉकडाउन लगा पूरे जिले के मुख्य चौराहू वा भीडभाडवाले इलाकों का सैनिटाइजेशन किया के जलादिकारी शम्भु कुमार ने बताया कि जिले इस्तर पर नगरपालिका वा ग्रामीर शित्रों में नया पंचात के इस्तर से सभी भीडभ अतरक्ता बढ़ती जा रही है अभी शरकार ने जो कर्फ्यू लागू किया था जिसके अंतरगत उद्देश ये था कि जो सहरों के या ग्रामीर शित्रों के जो मार्केट हैं या भीर भारवाले इलाके हैं वो खाली हो जाए और उस बीच में वहां के जो स्वास्त बंदी विभागे जैसे कि नगर छेत्रों में नगर पालिका और ग्रामिन छेत्रों में वहां की ग्राम पंचाए उस पूरे एरिया को सेनिटाइज कर ले और सेनिटाइज़ से इसका फाइदा ये होगा कि कोरोना के संक्रमन जो फैल रहे हैं उसकी गति में कम ही आएगी तो इस उ पहले, पहने, social distancing का फालन करें, sanitizer का परियोग करें, अपने घरों को, अपने आसपास के इलाकों को sanitize करें. इस सारे कि सारी बातें लोगों को सिखाई जा रही हैं. इसके साथ-साथ हम लोग अपने जो hospital, उनकी भी facility को इंप्रूव किया है, हमारी L2 facility काम कर रही है, और जो भी पेसेंट critical condition में हमारे पास आ रहे हैं, उनको चाहे वो oxygen की सुधा हो, चाहे special services को health services हो, वो सारी drugs की facility, सारी चीजे दवाएं, सारी चीजे हम लोग उपलब्द करा रहे हैं, और कोशिस है कि जनपत के नगरवासी को इस अगले तीन दिन तक, अगले पास दिन तक जो oxygen की हमारी आवशक्ता है, उसकी विवस्था सुनिशित किये हुए है, जनपत बाहराईच में oxygen संब्दिन किसी तरह की कोई समस्या नहीं है